करेले गोष्ट इसके लिए गोष्ट लिया है मैंने एक किलो और प्यास लिया है मैंने 5-6 प्यास मुझे चाहिए और करेले एक किलो टमाटर मुझे तीन से चार चाहिए तीन मैंने इस पर रख लिया भी और हरी मिर्च पांच छे चाहिए मुझे नम्मक अपने टेस्ट के हिसाब से सुरफ पर्स चॉंसी है ये डेट चमच चाहिए और एक छोटी चमच हलदी की और कुकिंग ओयल जी अब ब इसमी तंद डीएंगे उन को इसमी आसों पनी और हरी मिर्च का लइए पीयाज ड़िस है करेंद के ख़ाए बायरी और कि शामल कर देंगे और इसके साली ही प्वाक यांज मैंने काटकर रखे लिए थे वही सालाओ दो दोक्ताब को तो ढशे मियाले रख दीनाओं और सुर और हेल्दी बस ये सब चीजें डालके और इसे हम ढाम के पकने के लिए रखतेंगे जी गोष्ट हमारा पक रहे हैं अब इसे मजीद पकने के लिए रखतेंगे ताकि ये पानी फुश्क हो जाए और गोष्ट भी अच्छे से गल जाए इसे करते हैं दूसरे चुले पे और करेलों को मैंने काट लिया है उन्हें करते हैं अब फ्राई जी अगर आप चाते हैं कि हमारे जून से पकने थे पाद पर देंगे पीर पैठबाहट तो उसके लिए पहते हीं टिप ये है कि आप धूल लिए और फिर किसीक प्रें से खुश्क कर लें और खुश्क करने के बाद इन्हे काटें और इनके बीच बगडरा निकाल दें नमक बल्कल भी निलगाना और आप इसी तरह इन्हें फ्राई कर लेंगे और पानी बिल्कुल नहीं लगा होना चाहिए तो फ्राई करके तो आप इसे रख लें और स्टोर भी कर सकते हैं फ्रीज भी कर सकते हैं तो यह काफी टाइम जूंसा आपके ठीक रहेंगे और तुकने के बाद कड़वे भी करेले हमारे फ्राई हो चुके हैं बस इतने ही मैंने फ्राई करने थे उनके ज्यादा ब्राउन करेंगे तो उनका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा इस बात का खियाद रखें कि जो इसमें चमच इसमाल करें वो भी बिल्कुल गीला नहीं होना चाहिए और जिस ब जी गोष्ट भी हमारा हो चुका है त्यार का पानी भी खुश्प हो चुका है और जल भी है यह बहुत अच्छे से है इसको हम भून लेंके भी थोड़ा सा बिल्कुल आयल बिसमें डालोंगे मैं तकरिवें दो से तीन चमच जी करेलों को देखें के प्राई करने के बाद जितने क्रेले हो उतना ही प्यास मैंने बारी काट लिया है और साथ पांच से चुनसी है में रपास हरी मर्च है वह भी साबत मैं इसमें शामिल करूंगी और एक तमाटर काटके डालेंगे जोष्ट की बुनाई देखें हो चुकए है बहुत ही अच्छी कुष्टुओ आ रही है अब मैं शामिल करूंगी इसमें क्रेले बिसम लाह रखनाने रहने बैस के साथ इसमें शामिल करूंगी मैं प्यास पारी कटावा और हरी मेच के साथ ही दियास में डालूंगी परी प्रावा एक टोमाटर इसमें क्रेले प्याज और टोमाटर हरी में च्टाल के इसे में रख दूंगी तकरीबन 20 मिंट के लिए हल्की आँच पे दाम पर जी क्रेले गोश्ट हमारे रेटी हैं चूला कर देंगे बंद और इसे करते हैं डिशाओट इसमें लार रहाने जाए हैं इतने जबरदस्त क्रेले गोश्ट बने हैं कि जो ऐसे घर के कोई मिंबर अगर नहीं भी पसंद करता तो अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो इंशाला वो भी ज़रूर खाना शूरू करतेंगे बहुत जबरदस्त कुश्कु भी बहुत अच करेले बिल्कुल भी अगर आप इस तरीके से स्ट्रैप बेस्ट्रैप ऐसे ही बनाएंगे तो इन में कड़वाहट ज़रा भी नहीं होगी विवर्स करेले कोच्त हमारे रेडी हैं बहुत ही मज़े के बने हैं आप इसरूर ट्रै करें और बताएं कि हमारी आज kी रेस向र ही बनाए जो हमारे चैनल पर ने हों हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें शेयर करें और अपना बहुत सा ख्यार रखें, दौाओं में याद रखें, होंके अल्ला पेस।